स्टूडेंट्स, ये केस स्टडी क्वेश्चन है रेस के ऊपर, 100m race के ऊपर। और stop, stop watch was used to find the time that is taken a group of students to run 100 meter. तो ये टेबल बना हुआ है जिसमें मैं आपको थोड़ी सी टेबल के बारे में बता दूँ। इस साइड ये टाइम टेकन है सेकंड्स में, 0 टू 20 सेकंड्स में जो स्टूडेंट कवर करते हैं एट, एट है, 20 टू 40 सेकंड्स में 10 स्टूडेंट्स, 40 टू 60 सेकंड्स में 13 स्टूडेंट्स, 60 टू 80 सेकंड्स में 6 स्टूडेंट्स एंड 80 टू 100 सेकंड्स में 3 students. Now it is given estimate the mean time taken by the student to finish the race. इसमें फर्स्ट हम फर्स्ट पार्ट में मीन फाइंड करेंगे। देन सेकंड पार्ट है what will be the upper limit of the modal class. उसके लिए हमें मॉडल क्लास फाइंड करनी पड़ेगी। मॉडल क्लास वैसे मैं आपको बता दूँ, मॉडल क्लास निकालने के लिए हम मॉड चेक करते हैं और उसके लिए हम सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी देखते हैं। सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी है 13, तो ये बनेगी मॉडल क्लास। तो इसकी अपर लिमिट कौन सी होगी, 60। तो इसका आंसर तो सीधा है, ये होगी 60। Then C part is the construction of cumulative frequency, C F जो हम कहते हैं, cumulative frequency table is useful to determine. तो जब हम कॉमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, अ, ड्रॉ करते हैं तो वो किसके लिए हेल्पफुल होती है? मीन के लिए हमारे पास अलग फॉर्मूला है, उसमें एज्यूम मीन मेथड आ जाता है या एक्स आई एफ आई होता है, उसमें नहीं आता। मीडियन, मॉड तो आपने सीधा देख लिया, तो हमारे पास रह गया मीडियन। मीडियन जो है उसके लिए हम कॉमुलेटिव फ्रीक्वेंसी की हेल्प लेते हैं, तो इसका मीडियन आंसर आएगा। तो sum of the lower limit of median class and modal class ये हम फाइंड करेंगे आगे। And how many students finish the race within 1 minute. 1 minute का मतलब है कि ये 60 सेकेंड्स तक, तो ये सारे स्टूडेंट्स हैं जो 1 मिनट में इसको कंप्लीट कर लेते हैं। 8 प्लस 10 18, 18 प्लस 10 हो गया 28 प्लस 3 31। तो 31 स्टूडेंट्स हैं जो ये कवर करते हैं। अब हमारे पास रह गया ए और डी पार्ट, तो इसको हम कैलकुलेट करते हैं। इसके लिए हमें मीन फाइंड करना पड़ेगा फर्स्ट पार्ट के लिए। तो कैलकुलेशन टाइम बचाने के लिए ऑलरेडी मैं कैलकुलेशन कर चुका हूँ, आपको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये टेबल हमारा बन गया 0 to 20 8 students, 20 to 40 10 student, 40 to 60 13 student, 60 to 86 student और 80 टू 100 3 स्टूडेंट्स। एक्स आई मैंने फाइंड, मैं अज्यूम मीन मेथड यूज कर रहा हूँ। एक्स आई मैंने फाइंड कर लिया जो होता है lower limit plus upper limit divided by 2, तो 0 प्लस 20 20 आएगा, 20 बाई 2 10 हो जाएगा। क्लास साइज और 20 का है तो मैंने 20 20 ऐड कर दिया, 10 30 50 70 90, ये सबके लिए क्लास मार्क बन गया। फिर मैंने यहाँ से एज्यूम मीन ले लिया विच इज़ 50, इसको मैं एज्यूम मीन ले रहा हूँ 50 को, तो यहाँ पे 0 माइनस 1 माइनस 2 1 एंड 2। अब मैंने एफ आई और यू आई को मल्टीप्लाई कर दिया, Eight into minus two minus sixteen, ten into minus one minus ten, ten thirteen into zero zero, six into one six, three two ज़ा सिक्स। इनको ऐड कर दिया माइनस ट्वेंटी सिक्स, इधर का ऐड कर दिया ट्वेल्व, तो टोटल जो सम आ गया वो मेरे पास माइनस फोर्टीन आ गया और जो टोटल फ्रीक्वेंसी है वो फोर्टी है। तो मीन निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो हमारे पास ये फॉर्मूला होता है कि X I equals to A plus sigma F I X I over F I into twenty जो हाइट है। तो आप कैलकुलेशन देखो, ट्वेंटी से फोर्टी कट गया टू पे, टू से फोर्टीन सेवन पे, तो माइनस सेवन आ गया, fifty minus seven forty three. तो जो मीन हमारे पास आया दैट इज फोर्टी थ्री। उसके बाद हमारे पास सी एफ, क्योंकि हमने मॉडल मीडियन क्लास फाइंड करनी है तो सी एफ फाइंड किया। सी एफ होता है जितनी भी फ्रीक्वेंसी उनको ऐड करना है, एट पहले नंबर पे आ गया, देन एट प्लस टेन हो गया eighteen, eighteen plus thirteen thirty one हो गया, thirty one plus six thirty seven, thirty seven plus three forty. तो ये हमारे पास आ गया इसका सी एफ। सी एफ में सबसे बड़ा नंबर है फोर्टी, तो ये हमारे पास एन आ गया। हमने एन बाई टू निकाला क्योंकि क्लास जो मीडियन क्लास निकालने के लिए हमारे पास एन बाई टू निकालना होता है, वो जो ट्वेंटी आया। Now we have to find the twenty in this C F. तो देखो ट्वेंटी से आगे कौन सा नंबर है, दैट इज थर्टी वन। तो थर्टी वन वाली कौन सी क्लास है, that is forty to sixty, तो ये बनेगी मीडियन क्लास। तो इसका मतलब क्या हो कि जो मॉडल क्लास है और मीडियन क्लास है दोनों सेम है इस केस में। तो हमारे पास मॉडल क्लास भी फोर्टी टू सिक्सटी है और मीडियन क्लास भी फोर्टी टू सिक्सटी है। तो क्वेश्चन है कि find the sum of the lower limits, forty and forty these are the lower limit, तो सम आ जाएगा इनका एटी। तो ये हमारे पास जो आंसर्स थे इनके कि what will the upper limit हमने कर लिया है। मीडिया जो मीन मीन बना that is sorry forty three mean है हमारे पास, फोर्टी थ्री मीन है, और sum of the lower limit of median and modal class is eighty. तो ये इसका आंसर है।